क्या आपको पता है कि आपकी स्किन पे फाउंडेशन का ठीक तरीके से ब्लेंड होना, स्किन फ्लॉलेस नज़र आना, ये आपके makeup brushes पर भी डिपेंड करता है। इसके साथ साथ आप कौन से टाइप की फाउंडेशन यूज़ कर रही है और किस टाइप का foundation brush से उसे ब्लेंड कर रही है, आपकी स्किन टाइप क्या है, ये सब आपको पता होना चाहिए। अगर आप makeup सीख रही है या आप बहुत ही अच्छा makeup चाहती है कि आप अपने फेस पर अप्लाई करें। अस्सलाम वालेकुम, this is Ayesha and welcome to the Ayesha beauty palace. जी आज इस पैलेस में हम डिस्कस करने लगे different types of foundation brushes according to your skin and foundation. तो अगर आप मेरे पैलेस में न्यू हैं तो सब्सक्राइब द पैलेस, क्योंकि इस पैलेस में आपको makeup for beginners, makeup information, makeup products information, skin care products, beauty tips और इसके साथ साथ काफ़ी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस मिलेगी। तो अब आते हैं फर्स्ट foundation brush के ऊपर, जिसकी आपने TikTok पे काफ़ी वीडियोस वायरल होती देखी होगी कि वो फाउंडेशन ब्यूटी ब्लेंडर से अप्लाई कर रही होती तो वेस्ट हो रही होती, तो वो कहते हैं नहीं नहीं बीबी तुम इससे करके देखो, तुम्हारी फाउंडेशन बिल्कुल अच्छे तरीके से लगेगी और वेस्ट भी नहीं होगी। देन वो फिर चेक करती है कि फाउंडेशन बिल्कुल भी ब्रश के ऊपर नहीं रही, मतलब कि फाउंडेशन जो आप पाँच दस हज़ार की जब फाउंडेशन यूज़ करते हैं ना तो वो वेस्ट होने से बच जाएगी। तो ये वो वाला ब्रश है, ये बेसिकली मेरे पास अब आया तो मैंने इसको टेस्ट करना है। इस पर भी डिटेल वीडियो इंशाल्लाह विद इन वन टू डेज़ बनाऊंगी, उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ये वाकई ही फ़ायदेमंद है या एवं जैसे TikTok की मोस्टली वीडियोज़ वायरल हो जाती है और काम कोई नहीं प्रोडक्ट आती ये, वैसे तो इसका रिव्यू मैं आपको अलहदा वीडियो में दूंगी। तो जी अगला ब्रश जो हमारे पास है वो है जी टेपर्ड foundation brush. आपने अक्सर देखा होगा कि highlighter के लिए यूज़ किया जाता है, highlighter की एप्लीकेशन इससे बहुत ही ज़बरदस्त होती है। लेकिन बेसिकली ब्रश की जो एप्लीकेशन है अगर आप पाउडर फाउंडेशन के साथ करेंगे तो आपकी स्किन पे ज़्यादा अच्छी होगी। लाइक आप इसे पाउडर फाउंडेशन अच्छे तरीके से अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप लिक्विड और क्रीम फाउंडेशन भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जी इस ब्रश का तो आपको आइडिया होगा, अगर नहीं है तो मैं बता दूं कि flat foundation brush है। लाइक आपने इसे अपने फेस पे पेंट करना है। ज़्यादातर ये यूज़ होता है ब्राइडल बेस के लिए, क्योंकि इससे आपके फेस की जो फाउंडेशन की कवरेज है वो बहुत अच्छी आती है और आप एक पेंट की तरह फाउंडेशन को अप्लाई करते हैं। अब जो ये टाइप है ब्लेंडिंग foundation brush भी आप इसको कह सकते हैं, इसको आप पाउडर ब्रश भी कह सकते हैं। मतलब ये कि जब आपने फाउंडेशन अप्लाई कर लेनी है तो इसकी मदद से आप इजीली फाउंडेशन को अपनी स्किन पे ब्लेंड भी कर सकते हैं। अब जो ये टाइप है वो है जी ओवल foundation brush. ये लिक्विड फाउंडेशंस को ब्लेंड करने के लिए बहुत अच्छा ब्रश है, लेकिन यह है कि ऑयली स्किन वालों पे ज़्यादा अच्छा ये वर्क करता है as compare to dry skin, क्योंकि इसको आपने सर्कुलर मोशन में ब्लेंड करना होता है और ड्राई स्किन की वजह से जिनकी ड्राई स्किन होती है ना उनके वहाँ फाउंडेशन की लाइंस बन जाती है, इसलिए ऑयली स्किन और कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए बेस्ट है। तो अब बात करते हैं silicon blenders की। silicon blenders का ये फ़ायदा होता है कि एक तो पहली बात है कि ईजिली आपके क्लीन हो जाते हैं, मतलब कि कोई भी बैक्टीरिया वगैरह की वजह से आपकी स्किन पर पिंपल वगैरह का कोई खतरा नहीं हो सकता, आप इसको ईजिली क्लीन कर सकते हैं। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि आपके जो makeup फाउंडेशन है वो वेस्ट नहीं होती। तो एज़ कम्पेयर टू ये वाले जो ब्यूटी ब्लेंडर्स हम मोस्टली यूज़ करते हैं, इसमें हमने नोट किया होगा कि हमारी ज़्यादातर फाउंडेशन ब्लेंडर के ऊपर ही लगी रह जाती है, उसको क्लीन करना भी काफ़ी मुश्किल होता है। इसलिए जो सिलिकॉन वाला होता है वो इसका फ़ायदा देता है, लेकिन यह है कि इससे ब्लेंडिंग ज़रा मुश्किल होती है। तो अब जी बात करते हैं stippling brush की। Stippling brush की बात की जाए तो क्रीम फाउंडेशन को लगाने के लिए बहुत बेस्ट है। इसके साथ साथ आप लिक्विड फाउंडेशन भी इसे अप्लाई कर सकते हैं और खाली आप फाउंडेशन नहीं, इसको आप कंटूरिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। Stippling brush basically kabuki brushes में ही आते हैं, लेकिन यह है कि इसका जो ब्रिसल्स है वो ज़रा लेंथी होते हैं as compare to kabuki brush, जो मैं आपको दिखाती हूँ। Kabuki brush की बात की जाए तो Kabuki brush आपकी स्किन पे स्टिक फाउंडेशन को भी बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर देते हैं। इसके साथ साथ क्रीमी और लिक्विड फाउंडेशन को भी ब्लेंड करते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी then please like the video and subscribe the palace. मिलती है अपनी नेक्स्ट वीडियो में जो कि ऐसे ही makeup प्रोडक्ट्स को लेकर काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने लगी है। So thank you so much for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।